Hello student, good morning. कल हम लोगों ने ध्वनि कविता पढ़ा। आज हम लोग ध्वनि कविता का भावार्थ देखेंगे। जैसा तुम देख रहे हो, लिखा हुआ है, अभी न होगा मेरा अंत, अभी अभी ही तो आया है, मेरे बन में मृदुल बसंत, अभी न होगा मेरा अंत। निराला जी ने अपने अंतःकरण की आवाज़ को कितने सुंदर शब्दों में व्यक्त किया है। तो हम देखेंगे, मृदुल शब्द का अर्थ है कोमल। निराला जी अपने निराली रचनाओं के कारण इतने प्रसिद्ध हुए कि उनका नाम निराला पड़ गया। अब बच्चों देखते हैं, इस चार लाइन का अर्थ हम देखेंगे। निराला जी ने इस कविता के माध्यम से अपने आलोचकों को करारा जवाब देते हुए कहा है। आलोचक जो लोग उनकी निंदा करते हैं। निराला जी ने इस कविता के माध्यम से अपने आलोचकों को करारा जवाब देते हुए कहा है कि अभी उसका अंत नहीं होने वाला है, अभी तो उसके कवि जीवन का आरंभ हुआ है। इस कविता में, इस लाइन में जो पंक्तियाँ हैं, इस पंक्तियों में कवि ने अपने कवि जीवन के उत्कर्ष अर्थात उन्नति का वर्णन किया है कि मेरे जीवन में किस तरह से उन्नति हुई है, यानी मृदुल वसंत आया है, प्यारा वसंत, कोमल वसंत, इसलिए अभी मेरा अंत नहीं होने वाला है। अब आगे देखो इसका भाव क्या है। कवि कहता है कि जिस प्रकार वसंत ऋतुओं का राजा है, उसी प्रकार उसके जीवन में भी युवा काल अभी आया है। तुम जानते हो कि ऋतुएँ कितनी होती हैं? ऋतुएँ छह होती हैं। तो बसंत को ऋतुओं का राजा कहा गया है। बसंत ऋतु के आने से प्रकृति में बहुत परिवर्तन होता है। चारों तरफ फूल खिल जाते हैं, हर पौधों में कलियां और पत्ते भी हरे हरे हो जाते हैं। उसी प्रकार कवि ने कहा है कि मेरे कवि जीवन में बसंत की तरह से बाहर आ गई है। आगे बताता है, उसका कवि जीवन अभी शुरू हुआ है। कहने का तात्पर्य है कि कवि के जीवन में बसंत का तात्पर्य क्या है? कवि के जीवन में आशा का संचार अभी हुआ है। उसका मन उत्साह और उमंगों से भरा हुआ है। बसंत आने का यही मतलब है कि जब उसके मन में आशा का संचार हुआ, उसके मन में उत्साह जागा, उमंग जागी, आनंद से भर गया तो उसे लगा कि मेरे मन रूपी उपवन में जैसे वसंत आ गया है। अभी तो कवि ने रचना शुरू की है। अभी तो कवि ने, अभी कवि ने कहा कि अभी तो मैंने लिखना शुरू किया है। कवि के जीवन में जो निराशा थी, संघर्ष था, वह अभी दूर हुआ है। अभी तो मैंने उत्साहित होकर जीना सीखा है, इसलिए अभी मेरा अंत नहीं होने वाला है। मुझे समाज को एक नई दिशा देनी है। मुझे समाज को एक नई दिशा देनी है, एक प्रेरणा देनी है। उसको मैं अपनी रचनाओं के माध्यम से पूरा करूँगा। अभी तो मुझे लोगों के अंदर जीवनी शक्ति भरनी है, नई चेतना जगाना है। यह कार्य रचनाओं के माध्यम से ही होगा, इसलिए अभी मेरा अंत नहीं होने वाला है, क्योंकि मुझे अभी बहुत काम करने हैं। मैं आलोचना से निराश होकर अपने कवि कर्म को नहीं छोड़ूँगा, इसलिए मैं कवि कर्म से निराश होकर बैठने वाला नहीं हूँ, किसी की निंदा से घबराने वाला नहीं हूँ, इसलिए मेरा अंत अभी नहीं होगा। बेटा, जो आज हमने समझाया, कवि का कितना सुंदर भाव है। अभी न होगा मेरा अंत, अभी अभी ही तो आया है मेरे वन में मृदुल बसंत, अभी न होगा मेरा अंत। निराला जी ने कहा कि अभी मेरा अंत नहीं होने वाला है, मेरा अस्तित्व समाप्त होने वाला नहीं है, मैं निराश होकर बैठने वाला नहीं हूँ, क्योंकि अभी तो मेरे मन में सुंदर विचारों का आगमन हुआ है, उत्साह जागा है, उमंग जागी है, आनंद का प्रादुर्भाव हुआ है, नई चेतना आई है, तो मैं अभी से निराश होकर क्यों बैठूंगा। मैं अपनी रचनाओं के माध्यम से समाज को एक नई दिशा दूंगा, जिससे लोग प्रेरित होकर श्रेष्ठ कर्मों की ओर अग्रसर हों।
जो कुछ हमने समझाया, इसको तुम्हें लिखना है। चार लाइन का अर्थ यहाँ बताया गया, इस भावार्थ को लिख लेना। कल हम लोग नीचे दिए गए जो कविता का भाग है, इसको देखेंगे बेटा, ठीक है? तो कल हम लोग फिर मिलेंगे। Thank you student.